आज देश मकर संक्रांति का पर्व मना रहा है। वैसे तो हमारे सभी पर्व आख्यानों पर आधारित है और उसका वैज्ञानिक आधार भी है। मकर संक्रांति का भी गहरा वैज्ञानिक आधार है। दरअसल पृथ्वी की कक्षा लगभग 23.5 अंश उत्तर दक्षिण में झुकी हुई है। इसे क्रांति कहते हैं। पृथ्वी जब अपनी कक्षा पर उत्तर की ओर खिसकने लगती है तो सूर्य दक्षिण की तरफ खिसकता नजर आता है। इसके विपरीत पृथ्वी जब दक्षिण की ओर खिसकती है तो सूर्य उत्तर की ओर खिसकता नजर आता है। ये सूर्य की उत्तरायण और दक्षिणायन स्थिति के अनुसार माना जाता है। इसका अर्थ ये हुआ कि जब सूर्य उत्तर की ओर चलता है तो उत्तरायण तथा जब दक्षिण की ओर चलता है तो दक्षिणायन माना जाता है।
21 मार्च को सूर्य विषुवत रेखा के ऊपर रहता है और इस तिथि को दिन रात बराबर होती है। इसके बाद सूर्य उत्तर की ओर खिसकने लगता है तथा विषुवत रेखा से उत्तर में दिन बढ़ने लगता है और दक्षिण में घटने लगता है। 21 जून को सूर्य परम उत्तर में जाता है, फिर सूर्य दक्षिण की ओर खिसकने लगता है और विषुवत रेखा से उत्तर में दिन घटने लगता है, लेकिन दक्षिण में बढ़ने लगता है। इसे ही दक्षिणायन कहते हैं। वैज्ञानिक तौर पर देखा जाए तो सबसे छोटा दिन दिसंबर 21 और 22 का होता है। इसके बाद दिन क्रमशः बढ़ने लगता है, यानी उस समय से सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है। सूर्य 21 दिसंबर से ही उत्तरायण होने लगता है और यही असली मकर संक्रांति का दिन होता है।
अब प्रश्न ये उठता है कि 14 जनवरी को ही क्यों हम मकर संक्रांति मनाते हैं? इसका कारण पृथ्वी का सूर्य की तरफ 23.45 डिग्री का झुकाव है। इसी कारण मकर संक्रांति की तिथि खिसक कर 14 जनवरी पर आ जाती है। मान्यता है कि हजारों साल पहले 31 दिसंबर को मकर संक्रांति मनाई जाती थी। अंदाजन 5000 साल के बाद ये फरवरी के अंत में मनाई जाएगी तथा 9000 साल के बाद ये जून के अंत में मनाई जाएगी। यानी जैसे जैसे पृथ्वी के झुकाव के डिग्री में फर्क आएगा, वैसे वैसे मकर संक्रांति की तिथि में भी फर्क आएगा।
हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी अपने कक्ष पर खास कोण बनाकर झुकी रहती है। यही झुकी हुई पृथ्वी जब सूर्य के चारों ओर घूमती है तब विभिन्न मौसम आते हैं। वैज्ञानिक इसी निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि पृथ्वी के झुकाव की वजह से पृथ्वी के तापमान में बदलाव होता है। उनका भी ये मानना है कि पृथ्वी का झुकाव शून्य दशमलव सैंतालीस इंच प्रति वर्ष के हिसाब से कम हो रहा है, किंतु वर्तमान में झुकाव मध्यमान यानी तेईस दशमलव पैंतालीस डिग्री है, अर्थात पृथ्वी का झुकाव वापस बाईस दशमलव पाँच डिग्री पर होगा। इसके फलस्वरूप सूर्य की किरणों के प्रभाव में भी बदलाव आएगा तथा मकर संक्रांति की तिथि में भी फेरबदल हो सकता है। ऐसा कहा जाता है कि मकर संक्रांति पिछले 6000 वर्षों से मनाई जा रही है। यही नहीं, लैटिन अमेरिका के प्राचीन माया सभ्यता में भी इससे मिलते-जुलते पर्व मनाए जाते हैं।
सूर्य को सारे ग्रहों का देवता माना जाता है और ये सारी 12 राशियों में प्रभाव डालते हैं। लेकिन कर्क और मकर राशियों में सूर्य का प्रवेश करना बहुत ही ज्यादा लाभदायक और फायदेमंद माना जाता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि इस अवधि में सारी नदियों में वाष्पन क्रिया शुरू हो जाती है और इस क्रिया की वजह से कई तरह की बीमारियां दूर हो जाती है।
और इस वजह से मकर संक्रांति के दिन गंगा नदी में स्नान करना बहुत ही ज्यादा लाभदायक माना जाता है। इसी दिन तिल और गुड़ खाना बहुत ही ज्यादा फायदेमंद माना जाता है और ये चीजें आपके शरीर को गर्मी भी देती है। इसी दिन से सूर्य का ताप शीत को भी कम कर देता है और मकर संक्रांति के दिन के बाद से गर्मी का मौसम भी आने लगता है।
आयुर्वेद के हिसाब से इस मौसम में चलने वाली सर्दी की हवा से लोगों को कई तरह की बीमारियाँ हो जाती है और इसी वजह से लोगों को प्रसाद के रूप में खिचड़ी, गुड़ और तिल से बनी हुई मिठाइयों को खाना चाहिए और साथ ही खाने में भी खिचड़ी का सेवन ज्यादा करना चाहिए। आयुर्वेद में ऐसा माना गया है कि इस मौसम में तिल और गुड़ से बनी हुई मिठाई शरीर से जुड़े हुए रोगों को दूर करने की क्षमता रखती है और इससे आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ती है। तिल में magnesium, copper, iron, tryptophan, calcium, phosphorus, vitamin B one, zinc और रेशे कुछ मात्रा में पाए जाते हैं। एक चौथाई कप या फिर 36 ग्राम तिल के बीच में 206 कैलोरी होती है और ये शरीर के रोगों को मिटाने में बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है।
दरअसल मकर संक्रांति पर तिल गुड़ का सेवन करने के पीछे एक वैज्ञानिक आधार है। जब सर्दी के मौसम में शरीर को गर्मी की आवश्यकता होती है तब तिल गुड़ के व्यंजन गर्मी पैदा करने का काम बखूबी करते हैं। तिल में तेल की प्रचुरता रहती है और इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, बी कॉम्प्लेक्स और कार्बोहाइड्रेट आदि तत्व पाए जाते हैं। तिल में सेसमिन एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो कई बीमारियों के इलाज में मदद करते हैं। इसे जब गुड़ में मिलाकर खाते हैं तो इसके हेल्थ बेनिफिट्स और बढ़ जाते हैं। गुड़ की तासीर भी गर्म होती है। तिल व गुड़ को मिलकर जो व्यंजन बनाए जाते हैं वो सर्दी के मौसम में हमारे शरीर में आवश्यक गर्मी पहुंचाते हैं। यही कारण है कि मकर संक्रांति के अवसर पर तिल व गुड़ के व्यंजन प्रमुखता से खाए जाते हैं।
धार्मिक अनुष्ठानों में तिल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि ये शनि का द्रव्य है। मकर संक्रांति पर सूर्य एक महाशनि की राशि मकर में रहते हैं। शनि न्याय और पूर्व जन्म के पापों का प्रायश्चित करवाते हैं। तिल के दान का यही महत्व है कि पूर्व जन्म के पापों और ऋण का तिलदान शमन करता है। गरीबों में तिल के लड्डू बांटने से व्याधियों का नाश होता है और मुकदमे आदि झगड़ों में विजय मिलती है। राहु और केतु भी शनि के शिष्य हैं, अतः राहु और केतु की पीड़ा भी तिल के दान से समाप्त होती है। इसके अलावा इस मौसम में ठंड पड़ने के कारण तमाम प्रकार के पेट के रोग और एसिडिटी की समस्या होती है। तिल एक प्रकार का एंटीऑक्सीडेंट है और गुड़ गैस के लिए बहुत लाभकारी चीज है। तिल का लड्डू उदर विकार के साथ साथ रक्त की भी सफाई करता है और ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है। तिल का सेवन प्रत्येक सुबह करना चाहिए और रात में भोजन के पश्चात तिल के दो लड्डू और गुनगुना पानी ग्रहण करके सोना चाहिए।
मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी खाना भी बहुत ज्यादा लाभकारी माना जाता है। खिचड़ी शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होती है और खिचड़ी का सेवन करने से आपकी पाचन क्रिया भी सही रूप से संचालित करने लगती है। और अगर खिचड़ी को मटर और अदरक में मिलाकर बनाया जाए तो ये शरीर के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होती है।
और खिचड़ी शरीर में बैक्टीरिया से लड़ने में भी मदद करती है और इसके सेवन से आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। जब तक सूर्य पूर्व से दक्षिण की ओर गमन करता है तब तक उसकी किरणों का असर खराब माना गया है, लेकिन जब पूर्व से उत्तर की ओर सूर्य गमन करने लगता है तो उसकी किरणें सेहत और शांति को बढ़ाती है। इससे सुबह सूर्य उदय के साथ ही पतंग उड़ाना शुरू हो जाता था। पतंग उड़ाने के पीछे मुख्य कारण है कुछ घंटे सूर्य के प्रकाश में बिताना। ये समय सर्दी का होता है और इस मौसम में सुबह का सूर्य प्रकाश शरीर के लिए स्वास्थ्यवर्धक और त्वचा व हड्डियों के लिए अत्यंत लाभदायक होता है।
भगवान श्री कृष्ण ने भी उत्तरायण का महत्व बताते हुए गीता में कहा है कि उत्तरायण के छह मास के शुभकाल में जब सूर्य देव उत्तरायण होते हैं और पृथ्वी प्रकाश में रहती है तो इस प्रकाश में शरीर का परित्याग करने से व्यक्ति का पुनर्जन्म नहीं होता। ऐसे लोग ब्रह्म को प्राप्त होते हैं। इसके विपरीत सूर्य के दक्षिणायन होने पर पृथ्वी अंधकार में होती है और इस अंधकार में शरीर त्याग करने पर पुनः जन्म लेना पड़ता है। महाभारत काल के दौरान भीष्म पितामह, जिन्हें इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त था, उन्होंने भी मकर संक्रांति के दिन शरीर का त्याग किया था।
भारत में धार्मिक और सांस्कृतिक नजरिए से मकर संक्रांति का बड़ा ही महत्व है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार मकर संक्रांति के दिन सूर्य देव अपने पुत्र शनि के घर जाते हैं, चूंकि शनि मकर व कुंभ राशि का स्वामी है, लिहाजा ये पर्व पिता पुत्र के अनोखे मिलन से जुड़ा है। एक अन्य कथा के अनुसार असुरों पर भगवान विष्णु की विजय के तौर पर भी मकर संक्रांति मनाई जाती है। बताया जाता है कि मकर संक्रांति के दिन ही भगवान विष्णु ने पृथ्वी लोक पर असुरों का संहार कर उनके सिरों को काटकर मंदरा पर्वत पर गाड़ दिया था। तभी से भगवान विष्णु की इस जीत को मकर संक्रांति पर्व के तौर पर मनाया जाने लगा। बहरहाल एक और जीत अपनी झोली में डालने का वक्त है। सभी मिले, साथ बढ़े, कोरोना पर जीत दर्ज करने को अपना संकल्प बनाए। भगवान सूर्य को व्याधियों का दुश्मन माना जाता है। कहा जाता है कि उनकी जहां तक उपस्थिति होती है वहां दैहिक तकलीफ हो ही नहीं सकती। सुखी रहे, निरोगी रहे, मकर संक्रांति के संदेश को सफल बनाए। फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ, तब तक बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है flywheel aviation Academy.
जो देता है flywheel aviation academy.
Flywheel aviation academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel aviation academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.